हेलो बच्चों, कैसे हो? मजे में? मैं रिजल्ट किंग सत्यम सर, और आज आपके लिए एक स्पेशल कहिए या फिर इसको महत्वपूर्ण बोलिए, एक नोटिस है जो आपके लिए एक बहुत फायदेमंद है। मैं टीचर हूं तो मैं पढ़ाई की ही बात कर पाता हूं, और बाकी आप जिस फील्ड में आगे जाना चाहते हैं जा, जा सकते हैं। अभी ट्वेल्थ crash कोर्स का पूरा सीजन चल रहा है, उसी के लिए लेके हम लोगों ने एक स्पेशल आपके लिए अनाउंसमेंट लेके आया हूं। लेकिन ये मैं वीडियो के बाद में बताऊंगा, अगर मैं भूल जाता हूं तो कमेंट कर देना कि सर आपने कुछ बोला था कि बताऊंगा, ठीक है। तो आज मैं बहुत एक अच्छी अच्छी बात आपको बताने वाला हूं। लास्ट में एक जो समस्या आ रही है बच्चों को, उसको मैंने दूर कर दिया है, ठीक है। अब अब कमेंट में हमको पता तुम सबसे पहले लिखोगे सर टाइम चेंज हो रहा है क्या? <laughs> नहीं, बने रहिएगा, बस सरप्राइज है। टाइम से रिलेटेड तो अभी <clears throat> जो भी है आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, ठीक। आज हम लोग करते हैं आगे का सिलसिला चालू, और ये है आपके atom bomb batch crash course का, या रिवीजन बैच बोल लीजिए या रिजल्ट किंग का बैच बोल लीजिए, उसका दूसरा दिन, जिसमें हम लोग आ, कल आ, चार पांच क्वेश्चन को कर लिया था। आज हम फिर उससे आगे क्वेश्चन करने जा रहे हैं। तो आज का जो हमारे <clears throat> Question Bank का 2016 और 2017 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, और ये हमेशा बहुत वीवीआई क्वेश्चन है कि शॉटकी दोष और फ्रैंकल दोष के बीच क्या अंतर है, या शॉटकी त्रुटि भी बोलते हैं उसको, और फ्रैंकल त्रुटि, यानी कि शॉटकी डिफेक्ट और फ्रैंकल डिफेक्ट के बीच में क्या अंतर है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं अंतर यहाँ लिखा हुआ, मैं अंतर को ही पढ़ दे रहा हूं और उसको मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। शॉटकी दोष, शॉटकी दोष कब आता है या कि शॉटकी डिफेक्ट आता कब है? जब किसी, चलिए इधर मैं लिखता हूं शॉटकी और इधर मैं लिखता हूं फ्रैंकल, ठीक। शॉटकी दोष, फ्रैंकल दोष। चलिए पहला पॉइंट है कि इस दोष में क्रिस्टल जालक के जालक बिंदु से समान संख्या में घनायन और ऋणायन पूर्ण रूप से निकल जाते हैं। मतलब क्या हुआ कि जो क्रिस्टल लैटिस है उस क्रिस्टल लैटिस से पॉजिटिव आयन और निगेटिव आयन जो है वो सेम नंबर से बाहर निकल जाते हैं, और वो बीच में किसी भी क्रिस्टल के बीच में जो इंटर इंटरस्टेशियल स्पेस यानी अंतरकाशीय स्थल होता है वहां नहीं फंसते। मतलब ये मैं बना दे रहा हूं एक परफेक्ट क्रिस्टल लैटिस, ठीक। अब इस परफेक्ट क्रिस्टल लैटिस से मैंने एक यहां से मॉलिक्यूल्स को गायब कर दिया, ठीक।
अब ये मॉलिक्यूल्स निकल कर ये बाहर आ गया। अगर ये मान लीजिए मैं इसको प्लस लेता हूं, एक मिनट कलर चेंज कर लूं, ये प्लस है, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, फिर ये plus minus plus minus plus minus plus minus, ठीक है। तो एक प्लस यहां से गायब हो गया और एक प्लस मैं यहां से गायब कर देता हूं, तो इस स्थिति में एक यहां से खाली हो गया और एक यहां से, तो इन दोनों की स्थिति में खाली होकर ये पूरे के पूरे लैटिस से बाहर आ जाता है, ठीक है। क्या हुआ, ये आयन जो है वो इस क्रिस्टल लैटिस से बाहर आ गया, किसमें, शॉटकी दोष में। जबकि फ्रैंकल दोष में क्या होता है, एक मिनट, तब तक तुम लोग अच्छी अच्छी सांसें लो, सांस को लंबा खींचो, छोड़ो, नींद कम आएगी। ये माइनस प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस प्लस। अच्छा चलो एक क्वेश्चन का आंसर दो तो, हमारे वायुमंडल में कितना परसेंट ऑक्सीजन है? गूगल सर्च कोई नहीं करेगा, तब तक मैं लेटेस्ट बना ले रहा हूं। किसी ने नहीं दिया, गूगल सर्च नहीं करेगा कोई, और मैं इसका आंसर भी नहीं बताने वाला, ठीक। चलो अब यहाँ पे क्या है, plus minus plus minus plus minus, ठीक है प्रियंका। तो यहाँ एक, यहां से मैंने प्लस निकाला और एक मैंने यहां से, सॉरी यहां से एक मैंने माइनस निकाल लिया, ठीक है। मतलब यहां से माइनस और यहां से प्लस गायब हो गया। अब यहां से ये निकल कर इस बीच वाले जो खाली स्थल है वो यहां पे आके फंस जाता है, ठीक है। अब ये जो अंतराकाशीय स्थल में जो यहाँ पे आके वो फंस रहा है, ये तब जो दोष उत्पन्न होता है इसको हम लोग बोलते हैं फ्रैंकल दोष। देखिए सबसे बड़ी बात है दोष का किसको रहे हैं, कल भी हमने बात की थी। दोष हम तब कहते हैं जब किसी क्रिस्टल लैटिस के जो अणु परमाणु आयन है वो किसी बिंदु से निकलकर या तो सदैव के लिए बाहर चले जाए, मतलब हमेशा बाहर हो जाए, या उस इंटरस्टिशियल साइट यानी कि अंतर्काशीय स्थल में फंस जाता है। अगर वो <clears throat> वहां से निकल <clears throat> अगर वो वहां से निकलकर फंस जाता है तो वो होगा फ्रैंकल दोष, और अगर वो वहां से निकलकर मतलब पूर्णतः आउटसाइड आ जाएगा, परमानेंटली बाहर आ जाता है, तब उत्पन्न होता है शॉटकी दोष, ठीक है। इसमें एक घनायन और ऋणायन समान संख्या में बाहर आते हैं, लेकिन कभी-कभी ऑब्जेक्टिव ये पूछ देता है कि इसमें से एक घनायन पूर्णतः बाहर आता है, ऋणायन नहीं आ रहा, तो उस केस में जो दोष उत्पन्न होता है उसको बोलते हैं रिक्ति दोष, ठीक है। अब रिक्ति दोष शॉटकी दोष में इतना सा ही फर्क है कि शॉटकी दोष में घनायन और ऋणायन समान संख्या में बाहर आता है और रिक्ति दोष में कोई एक आयन या तो घनायन या तो ऋणायन उस, उस जगह को छोड़कर बाहर आता है। लेकिन कभी-कभी मैंने ऑब्जेक्टिव में देखा है कि रिक्ति दोष का ऑप्शन नहीं रहता। अगर रिक्ति दोष का ऑप्शन नहीं रहता है और अगर कह रहा है कि घनायन बाहर आ रहा है तो उस केस में हम शॉटकी दोष को टिक लगा सकते हैं। ये थोड़ा कंसेप्ट है, इस बात को ध्यान रखना है, ठीक है।
ठीक, फ्रैंकल दोष में घनायन या ऋणायन अपने अंतराकाशीय स्थल में आकर फंस जाते हैं, ये मेरा पहला वाला पॉइंट हुआ क्लियर। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड पॉइंट है मेरा, सेकेंड पॉइंट है मेरा, इसमें आयनों के पूर्ण रूप से निकलने से रिक्ति उत्पन्न होती है और फ्रैंकल दोष कहता है इनमें अनायन निकलकर अंतराकाशीय स्थल में फंस जाते हैं। तो सेकंड पॉइंट हम ये लिख सकते हैं कि जो शॉटकी दोष में सेकंड पॉइंट क्या हो सकता है कि जो घनायन और ऋणायन है वो पूर्णता बाहर आ जाता है, जबकि फ्रैंकल दोष में अंतराकाशीय स्थल में फंस जाते हैं। तो इसमें लिख सकते हैं हम लोग पूर्णता बाहर आ जाते हैं लैटिस से यानी जालक से, और इसमें क्या हो जाएगा, अंतराकाशीय स्थल में <clears throat> फंस जाता है, स्थल में फंस जाता है। ठीक है, मतलब बीच में ही फंस जा रहा है। ठीक, <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट इसमें आप लिख सकते हैं, अगला पॉइंट है कि इस दोष में घनत्व चलिए हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव भी बनता है हम लोगों का कि शॉटकी दोष में जो घनत्व है वो क्रिस्टल लैटिस का घटेगा या बढ़ेगा। देखिए इसमें जो आयन है वो हमेशा के लिए बाहर हो जाते हैं, तो आयनों की संख्या इसमें घट रही है, इसलिए जो इसका घनत्व है वो घट जाता है। ठीक है, घनत्व घट जाता है। और इसमें फ्रैंकल दोष में घनत्व ना घटता है ना बढ़ता है। क्यों? क्योंकि आयनों की संख्या घट नहीं रही है, वो बाहर नहीं निकल रहा, आयन अपनी स्थान को, अपने बिंदु को छोड़कर एक अंतराकाशीय स्थल में फंस गया, मतलब आप इस जगह को छोड़कर दूसरी जगह जाके बैठ गए बस। तो इसमें क्या होता है, घनत्व अपरिवर्तित रहता है, मतलब किसी भी प्रकार से नहीं बदलेगा। ठीक है, आगे हम लोगों का इसमें विद्युत धारा का प्रवाह होता है और जबकि फ्रैंकल दोष में विद्युत धारा का गमन नहीं होता, इसलिए इसमें विद्युत धारा का प्रवाह होता है क्योंकि इसके आयन बाहर निकल रहे हैं और जब भी आयन बाहर आते हैं तो आप उसको विद्युत धारा के रूप में उपयोग कर सकते हैं, उसके सतत प्रवाह को विद्युत धारा कहा जाता है। ठीक है, तो इसमें विद्युत धारा का प्रवाह होगा, विद्युत धारा प्रवाहित होता है। ठीक है, और इसमें एक चौथा पॉइंट है, विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होता फ्रैंकल दोष में, धारा प्रवाहित नहीं होता। ठीक, चलिए अब इसके एग्जाम्पल को ले लेते हैं। ठीक, अच्छा, एक बात और है, ये जो फ्रैंकल दोष है आपके, ये शॉटकी दोष आपका आयनिक ठोस में होता है, जबकि फ्रैंकल ठोस यह भी आयनिक ठोस में होता है। दोनों आयनिक ठोस में होते हैं, लेकिन उसमें जो एग्जाम्पल है उसमें बहुत बड़ा अंतर होता है। जैसे KCl, NaCl, AgBr, AgCl, AgBr और AgI। इसमें एक ऑब्जेक्टिव बहुत पॉपुलर बनता है कि AgBr में, याद रखिएगा, AgBr में शॉटकी और फ्रैंकल दोनों दोष होता है। बहुत वीवीआई ऑब्जेक्टिव है यहाँ पे आपका। क्या है ऑब्जेक्टिव कि AgBr में और जो AgBr है उसमें फ्रैंकल दोष और शॉटकी दोष दोनों होता है, ठीक है। अगला पॉइंट है कि यह आपका उदासीन होता है, जबकि इसमें आयनिक रूप में होते हैं, ठीक है। तो यहां तक हम लोगों ने देख लिया, आप स्क्रीनशॉट ले लें, नहीं तो आप व्हाट्सएप ग्रुप, हाँ एक बात मैं बता दे रहा हूँ, ये जब तक पूरा खत्म नहीं होगा तब तक मैं इसका पीडीएफ ग्रुप में नहीं डालूंगा, क्योंकि अगर पीडीएफ मिल गया तो आप लोग फिर ठीक से उसकी क्लास नहीं करेंगे, उसको फिर समझ नहीं पाएंगे, फिर आप उसको रटेंगे, फिर जैसे मन तैसे आंसर लेके आएंगे एग्जाम में। तो इसलिए इसका पूरा एक बार पूरा नोट्स खत्म होने दीजिए। बायो का भी खत्म हुआ था तो ग्रुप में डाल दिया गया था, इसका भी चैप्टर खत्म हो जाएगा एक दो दिन में, मैं इसका भी डाल दूंगा, इसके लिए आप मत घबराइए, ठीक है। पहले जो है क्लासेस उसको अच्छे से कर लीजिए एक बार। ये आप पढ़ नहीं रहे हैं, ये आप सोच के चलिए कि मेरा पांच क्वेश्चन दस क्वेश्चन मैं डेली रेडी कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है दो हज़ार सोलह में पूछा गया है, बिहार बोर्ड का क्वेश्चन है, उपसहसंयोजन संख्या का क्या अर्थ है, इसके बारे में कल बात कर चुके थे। उपसहसंयोजन संख्या हम किसे कहते हैं कि परमाणु की वह संख्या जिसमें कोई परमाणु किसी अन्य परमाणु को <clears throat> स्पर्श करता है जितनी संख्या में, उसको उसका हम लोग क्या बोलते हैं। जैसे यहाँ पर मान लीजिए इतने परमाणु को ये टच कर रहा है, तो इस, इस केंद्रित परमाणु का उपसहसंयोजन संख्या यानी कोऑर्डिनेशन नंबर सी एन कितना हो जाएगा, फोर, ठीक है। इसी तरह से अगर घनीय निविड़ संकुलित संरचना है, ठीक है, तो उस केस में यानी कि S simple cubic close packing है, एससीपी का स्ट्रक्चर है, तो उस केस में इसकी होती है सिक्स। और अगर आपका बीसीसी स्ट्रक्चर है यानी कि अंतःकेंद्रित घनीय संरचना है, तो इस केस में होता है आठ। कर मैंने बताया था एससीपी हो, सीसीपी हो या एफसीसी हो, इस केस में होता है बारह, ठीक है। ये कल इसके बारे में डिटेल में डिस्कस कर लिया गया है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हम लोगों का दो हज़ार ग्यारह में पूछा हुआ है, ठीक। क्वेश्चन है फेरो चुंबकीय तथा पारा चुंबकीय में क्या अंतर है। मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा स्टूडेंट को कि जो मैं क्वेश्चन बोल रहा हूं उसको आप लिखते भी चलें, या जिसके पास असाइनमेंट हो कोचिंग का उसमें ये सारे क्वेश्चन दिए हुए हैं, आप उसको एक पिंक बुक आपको मिली होगी, येलो बुक तो ऑब्जेक्टिव की है, एक पिंक बुक मिली होगी और एक व्हाइट बुक ऑब्जेक्टिव की। जो पिंक वाली बुक है वो आपका असाइनमेंट है, एक तरह से कोचिंग से जो क्वेश्चन बैंक चैप्टर वाइज मिलता है वो तेरह साल का है, उसी का ये सारा क्वेश्चन का सॉल्व हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। बहुत सारे बच्चों ने क्लास में भी इसको बनाया है, और जिन्होंने नहीं बनाया या जिन्होंने बनाया है अच्छा है, उसको देखते रहिए, याद हो जाएगा आपको पढ़ते पढ़ते, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है फेरो चुंबकीय और पारा चुंबकीय में क्या अंतर है, ठीक है। सभी तत्वों में थोड़ा बहुत भी चुंबकीय गुण होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो घूमता है वो एक तो अपने अक्ष पे घूमता है, दूसरा वो कक्षा में चक्कर लगाता है, ठीक है। इस वजह से प्रत्येक तत्व के अंदर एक टीनी मैग्नेटिक या टीनी मैग्नेटिक पार्टिकल होता है, जिस वजह से उस पर चुंबकीय गुण आता है, ठीक है। अब ये चीज किसी में ज्यादा होती है, किसी में कम होती है, उसी के आधार पर चुंबकीय गुण को चार पांच भागों में मुख्य रूप से बांटा गया है। हम लोग जब लॉन्ग टाइप क्वेश्चन करेंगे तो वहां पे इसका एक क्वेश्चन है, उसमें डिटेल में पढ़ेंगे। पहला है जैसे पारामैग्नेटिक, ठीक है, ये चुंबकीय गुण के आधार पर तत्वों का अंतर है। एक मिनट, ठीक, चुंबकीय गुण के आधार पर, चुंबकीय गुण के आधार पर ठोस पदार्थ, यानी कि हम पदार्थ में ठोस की बात कर रहे हैं, के प्रकार, ठीक है। पहला है पारामैग्नेटिक, जिसको हम लोग बोलते हैं अनुचुंबकीय। दूसरा है मेरा डायमैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक जिसको कहा जाता है, हम लोग बोलते हैं इसको प्रतिचुंबकीय। तीसरा है फेरोमैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक यानी कि लोह चुंबकीय। ये पूरा लोहा के बारे में है जो चुंबकीय क्षेत्र में आसानी से और प्रबलता से आकर्षित कर लेता है। चौथा है फेरी चुंबकीय यानी फेरी मैग्नेटिक, और पांचवा है anti ferri magnetic, anti ferromagnetic. ये पांच प्रकार के होते हैं मुख्य रूप से, ठीक है। अब इस सभी में जो इलेक्ट्रॉन है वो एक टीनी पार्टिकल जैसा काम करता है और उसके अरेंजमेंट की वजह से ये अलग-अलग प्रकार बनते हैं। हम लोग आगे पढ़ेंगे डिटेल में, फिलहाल जो क्वेश्चन है उस पर फोकस करते हैं। क्वेश्चन है फेरो चुंबकीय और पाराचुंबकीय में क्या अंतर है। पाराचुंबकीय हम किसको बोलते हैं, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेना ले सकते हैं। आइए, मैं सिर्फ एक बात याद रखिएगा, ये पीडीएफ है, ये हैंड रिटन है, किसी बच्चे द्वारा लिखा हुआ, और मैं इसको पढ़ नहीं रहा, मैं एक एक करके सब सभी थ्योरी को समझा भी रहा हूं कि आपको याद रह सके। पाराचुंबकीय यानी पारामैग्नेटिक हम किसको बोलते हैं कि वैसे जो चुंबकीय क्षेत्र में दुर्बलता से आकर्षित होते हैं वैसे पदार्थ को बोला जाता है पारामैग्नेटिक। इसको पहचानते कैसे हैं, इनमें जो <clears throat> अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति होती है, उपस्थिति होती है, मतलब N का मान होता है इसमें, यानी कि N not equal to zero. N हम लोग अयुग्मित इलेक्ट्रॉन को सूचित कर रहे हैं, N not equal to zero यानी कि इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति होती है। अयुग्मित इलेक्ट्रॉन किसको कहते हैं ये मैं बता दे रहा हूँ, ऐसे परमाणु संरचना बता चुका हूँ। ये जैसे है, अब ये जो दो इलेक्ट्रॉन है ये दोनों जोड़ा में नहीं है, इसको बोलते हैं अयुग्मित इलेक्ट्रॉन। और यहाँ पे जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन यानी कि N का जो वैल्यू है वो है दो, ठीक है। इसी तरह से जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को हम लोग निकालेंगे तो वहां पे अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या को निकालते हैं, और ये जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या है यही होती है आपकी, हाँ, इसी के आधार पर फिर हम लोग चुंबकीय आघूर्ण निकालते हैं, और जिससे हमको पता चलता है उसमें चुंबकीय गुण कितना है। यानी कि चुंबकीय गुण को जो मापने की इकाई है उसको हम लोग बोलते हैं बोर मैग्नेटॉन, और जो उसका फॉर्मूला है वो चुंबकीय आघूर्ण का फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो अगला पॉइंट है इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन संख्या होती है, हो गया। उदाहरण के लिए Cu2 plus, Fe3 plus, O2, इन सब में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या है, इसलिए पारा चुंबकीय होते हैं, पारामैग्नेटिक होते हैं, ठीक है। फेरोमैग्नेटिक में क्या होता है कि फेरोमैग्नेटिक जो पदार्थ है वो चुंबकीय क्षेत्र में प्रबलता से आकर्षित होते हैं। जैसे लोहा, लोहा को आप चुंबकीय क्षेत्र में लेके जाएंगे बहुत बहुत ज्यादा प्रबलता से आकर्षित हो जाते हैं, इसलिए क्योंकि फेरोमैग्नेटिक में क्या होता है, फेरो चुंबकीय, फेरो चुंबकीय में क्या है कि जो इसके अंदर के डोमेन है वो सभी एक दिशा में सजे होते हैं, इस तरीके से सभी क्या होते हैं, एक दिशा में सजे होते हैं। ये डोमेन है, डोमेन, ठीक है। ये टीने इलेक्ट्रॉन पार्टिकल्स होते हैं वो एक दिशा में सजे होते हैं, और इसी एक दिशा में सजे होने के कारण से जो फेरो चुंबकीय पदार्थ है वो चुंबकीय क्षेत्र में बहुत ही ज्यादा प्रबलता से आकर्षित हो जाते हैं। इनके डोमेन निश्चित दिशा में सजे होते हैं, अगला पॉइंट है। और इसके उदाहरण हो गए आयरन, निकेल, कॉपर इत्यादि, ठीक है। ये हो गया मेरा एक और क्वेश्चन रेडी, टू मार्क्स वाला है। हम लोग अभी लघु उत्तरीय क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अब जो भी इसमें लघु उत्तरीय क्वेश्चन था, हम लोगों ने जो पूछा हुआ क्वेश्चन है उसको अभी कंप्लीट कर लिया है। तो इसके आगे हम लोग स्टार्ट करेंगे कल से इकाई सेल, यानी कि एक क्वेश्चन है 2017 में पूछा, इकाई सेल को परिभाषित कीजिए, एससीसी, बीसीसी, एफसीसी में परमाणुओं की संख्या निकालिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है। तो एक हम लोग अनाउंसमेंट की बात कर रहे थे, तो एक मैं आपको अनाउंसमेंट देता हूं कि ये तो हम लोग क्वेश्चन बैंक कर ही रहे हैं, जो भी तेरह साल का पूछा हुआ क्वेश्चन है उसको हम लोग कवर कर रहे हैं, ठीक है। और कल मैं देख लूंगा अगर कोई क्वेश्चन पूछा हुआ है जो छूट रहा है, जो इंपॉर्टेंट है, उसको हम लोग यहाँ कवर कर लेंगे।
इसके साथ साथ बहुत सारे बच्चों का है कि सर थ्योरी पढ़ा देते हैं इंपॉर्टेंट वा, वाला तो मजा आ जाता। तो एक Purnea में बहुत पॉपुलर क्लास है, आप लोग सबको जान रहे होंगे, एसीएस, ठीक है। एसीएस ऑनलाइन आप क्लास है एक, SES ऑनलाइन, इसको आप यूट्यूब पे सर्च करिए, ठीक है। और कल 11 बजे मैं इसका फर्स्ट क्लास लूंगा और मैं इसका आपको लिंक भेज देता हूं, आप उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा या फिर जो उस पर वीडियो आएगा आप उसको देखिए। वहां पे मैं क्या स्टार्ट करने वाला हूं, वहां हर एक टॉपिक का, सॉरी हर एक चैप्टर का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो बेसिकली जिससे क्वेश्चन बनते हैं सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव, उस थ्योरी को मैं वहां पढ़ाऊंगा। बाइलिंगुअल रहेगा, हिंदी इंग्लिश दोनों के बच्चे पढ़ सकते हैं उसको। उसमें बस वहां पे अंडरस्टैंडिंग रहेगा कि उसको समझना कैसे है। बाकी नोट्स के लिए आप ग्रुप से जुड़े रहिएगा या टेलीग्राम चैनल है, आप वहां पे जुड़े रहना है, ठीक है। 11 बजे कल हम लोग लाइव क्लास लेंगे और 11 बजे कल लाइव है, तो 11:15 तक सभी बच्चों को रिक्वेस्ट है कि जुड़ जाएं। और इसके बाद हम लोग कल एक फाइनल टाइम भी डिसाइड करके मैं आपको बता दूंगा। कल इसका पहला इंट्रोडक्शन क्लास है होगा और ये टाइम फाइनल है या नहीं है ये कल पता चल जाएगा, लेकिन कल फिलहाल के लिए 11 बजे सुबह में, रात में नहीं, 10 से 11 काफी है, 11 बजे सुबह में हम लोग SES ऑनलाइन पे मिलते हैं, ठीक है। ये एमझा सर का प्लेटफॉर्म है, इंग्लिश के जो टीचर है, और यहाँ पे हम लोग एक नए तरीके से हर चीज को स्टार्ट करें। Puja mam भी यहाँ पे स्टार्ट करने वाली है। यहाँ हम लोग Question Bank कर ही रहे हैं, अपने चैनल पे बने रहना हमेशा और ज्यादा से ज्यादा अपने चैनल को लोगों तक पहुंचाओ, स्टूडेंट तक, कि ये इतना अच्छा पैटर्न है कि ये सब्जेक्टिव में इम्पॉसिबल है, वीवीआई किसी भी तरह से पढ़ाया हुआ है, लेकिन ये एकदम 13 साल का सटीक पूछा हुआ क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं। अब थ्योरी भी कर लेंगे तो आपका थ्योरी भी हो जाएगा और पूछा हुआ क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाएगा। एक पूरा कंप्लीट पैकेज मिल रहा है आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। थैंक यू सो मच, बने रहिएगा, गुड नाइट, सबा खैर। और अगर कोई अगर गलती हो रही है पढ़ाने में या कुछ छूट रहा है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप पे भी भेज सकते हैं। तो फिलहाल के लिए अब आपका कंफ्यूजन दूर हो गया। थ्योरी इधर हम लोग इस चैनल पे कर लेंगे SES ऑनलाइन पे, और जो Question Bank हम लोग कवर कर रहे हैं और ऑब्जेक्टिव वो अपने चैनल पे कर लेंगे। दोनों मिला के आपका एक संपूर्ण पैकेज बन जाएगा। थैंक यू, कल मिलते हैं 11 बजे, याद रखिएगा कल पहला इंट्रोडक्टरी थ्योरी क्लास होगा crash कोर्स 12th का केमिस्ट्री, ठीक है। Thank you, good.